इस वीडियो में हम एक मजमून पढ़ेंगे जिसका नाम है When Something Went Wrong, यानी जब कुछ गड़बड़ हो गई, यानी कुछ गलत हो गया। तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। आप भी पढ़िए। Summer holidays had started. गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो चुकी थीं। Hafsa was getting bored. Hafsa bore हो रही थी। She anxiously waited for the story books, यानी वो बहुत ही शौक से या बड़ी फ़िक्र से इंतज़ार कर रही थी उन कहानियों की किताबों का। Her mother had ordered for her, जो कि उसकी अम्मी ने उसके लिए ऑर्डर कर रखी थी, जिनका ऑर्डर दे रखा था। आगे पढ़ते हैं। It would be real fun to read a new adventure story each day. It would be real fun, यानी ये तो बहुत ही ज़बरदस्त मज़े की बात हो जाएगी to read a new adventure story, यानी जब एक नई मुहिम जोई से मुहिम जोई से भरपूर कहानी, यानी एक ऐसी कहानी कि जिसमें अजीब व गरीब ऐसे वाक़यात पेश आ रहे हों कि जिनके मुतालिक ये अंदाज़ा ना लगाया जा सके कि उसके बाद क्या होगा और वो ख़ासी दिलचस्प भी हों, तो इस किस्म की कहानी को एडवेंचर स्टोरी कहते हैं। ईच डे हर दिन, यानी हर दिन इस तरह की कोई दिलचस्प कहानी जब पढ़ने को मिलेगी तो किस कदर मज़ा आएगा। She thought to herself, उसने ख़ुद से ये बात सोची, जैसा कि कहा जाता है कि दिल ही दिल में उसने ये सोचा। आगे पढ़ते हैं। Just then the door bell rang, and उसी वक्त दरवाजे की घंटी बजी। Hafsa, somebody is at the door, her mother called out from the kitchen. Hafsa, दरवाजे पर कोई है, उसकी अम्मी ने किचन से आवाज़ लगाई। Mama, I'm going. मामा, मैं जा रही हूँ, रिस्पॉन्डेड हफ्सा। हफ्सा ने जवाब दिया। Miss, here is your parcel, said the postman. यानी जो डाकिया था उसने हफ्सा से कहा कि मिस, ये आपका पार्सल है। With a smile as she opened the door, और ये बात उसने मुस्कुराते हुए कही जूं ही हफ्सा ने दरवाज़ा खोला। She took the parcel excitedly, उसने बड़े जोश व खरोश से वो पार्सल लिया, यानी किताबों का वो पलंदा जो कि कागज़ में लिपटा हुआ होगा उसे पार्सल कहते यहाँ कहा गया है। तो आगे पढ़ते हैं।
Mama there is a parcel. तो उसने फिर अपनी वालदा को बताया कि अम्मी एक पार्सल आया है। It must be my story books. ये ज़रूर मेरी कहानियों की किताबें होंगी। She said, उसने कहा, showing the parcel to her mother, अपनी वालिदा को वो पार्सल दिखाते हुए। Hafsa opened it quickly. Hafsa ने जल्दी से उसे खोला। There were some books in the parcel. उस पार्सल में कुछ किताबें थीं। Oh no, ओ नहीं, these are not the story books you ordered. ये तो वो कहानियों की किताबें नहीं हैं जो आपने जिनका यानी ऑर्डर दे रखा था फॉर मी, मेरे लिए। She said डिसअपॉइंटेडली, उसने मायूसी से कहा, बड़े अफसोस से कहा, यानी वो जिस तरह से बहुत ही खुश थी कि वो कहानियों की किताबें होंगी, तो अब उसे बहुत मायूसी हुई कि ऐसा नहीं था। आगे पढ़ते हैं। Her mother looked at the books, उनकी उसकी अम्मी ने किताबों को देखा। Don't worry Hafsa, फिक्र ना करो Hafsa, I know what happened, मुझे पता है कि क्या हुआ है। The book company has sent us a wrong parcel. किताबों की जो कंपनी है उसने हमें गलत पार्सल अरसाल कर दिया है, ये भेज दिया है। Let's write a complaint to the seller. चलो मिलकर भेजने वाला जो है दुकानदार या जिसने ये पार्सल भेजा है उनको शिकायत का एक ख़त लिखते हैं या शिकायत नामा लिखते हैं, यानी एक तरह की ये एक दरख्वास्त होती है जो वो लिखने का कह रही थी अबाउट this issue, इस मामले से मुतालिक। So we can get the right parcel, ताकि हमें दुरुस्त पार्सल जो है यानी उनका जो वो पार्सल था कहानियों की किताबों का वो उन्हें मिल जाए। हर मदर सेड, उसकी वालदा ने ये कहा, let's see what they wrote to the seller. तो चलिए अब देखते हैं कि उन्होंने बेचने वाला वो जो किताबें या वो पार्सल जो जिसने भेजा था उसको उन्होंने क्या लिखा। तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं इस दरख्वास्त को। सबसे ऊपर लिखा है मिसेस आसमा करीम, यानी जो शख्स ये दरख्वास्त भेज रहा होता है उसका नाम सबसे ऊपर होता है, और फिर घर का एड्रेस, हाउस नंबर 271, सेक्टर बताया गया है यहाँ पर सेक्टर बी, और फिर शहर का नाम, और उसकी जगह यहाँ सिर्फ इशारतन ए बी सी लिख दिया गया है, यानी राइटर या भेजने वाले का जो एड्रेस है उसके नाम के नीचे यहाँ इस तरह से बाएं जानिब को यहाँ कोने में लिख दिया जाता है। उसके बाद थोड़ी सी एक आध लाइन छोड़कर फिर इस तरह से एड्रेस लिखा जा रहा है उस कंपनी का कि जिसको ये दरख्वास्त भेजी जा रही है। तो यहाँ भी इशारतन एक्स वाई ज़ी और बुक कंपनी लिख दिया गया, और फिर इसके नीचे उस शहर का नाम लिखना होता है कि जहाँ वो कंपनी मौजूद होती है। इसके बाद फिर इसी तरह से एक आध लाइन छोड़कर फिर लिखते हैं ये तारीख़, जैसे कि यहाँ पंद्रह जून 2020 की तारीख दी गई है। सब्जेक्ट जो है इसका मजमून लिखना होता है इसके बाद इसी तरह से सब्जेक्ट और फिर इसके सामने रॉन्ग पार्सल यानी गलत पार्सल। और फिर दरख्वास्त में ये शुरू के जो दुआई कलमात होते हैं, जैसे लिखा है रिस्पेक्टेड सर यानी अदब के साथ मुखातिब किया गया है। जैसे कि अक्सर उर्दू की जो दरख्वास्तें हैं उनके शुरू में जनाब आली वगैरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी अदब के साथ अर्ज़ है, इस तरह से यहाँ लिखा गया है। आगे पढ़ते हैं I am writing this letter, मैं ये ख़त लिख रही हूँ टू इन्फॉर्म you, आपको ये बताने के लिए अबाउट the parcel, उस पार्सल के बारे में that I have just receive, जो कि मुझे अभी मौसूल हुआ है या मिला है। I ordered some story books online, मैंने ऑनलाइन यानी इंटरनेट के ज़रिए कुछ जो कहानियों की किताबें हैं उनका ऑर्डर दिया था। I was expecting my parcel today, और मैं आज उम्मीद कर रही थी कि मुझे मेरा पार्सल मिल जाएगा। बट your company, लेकिन आपकी कंपनी हैज़ मिस्टेकनली सेंट, उसने गलती से भेज दिया है सम अदर बुक्स, कुछ और किताबें उन्होंने गलती से भेज दी हैं। देयरफॉर लिहाजा I am returning the parcel, मैं पार्सल को वापस भेज रही हूँ विद अ रिक्वेस्ट, इस अर्ज़ के साथ या इल्तजा के साथ, यानी मैं ये चाहती हूँ to send me the books that I order, कि आप मुझे वो किताबें भेज दें जो मैंने ऑर्डर कर रखी थी एज सून एज पॉसिबल, जल्द अज जल्द। Looking forward to a quick reply, यानी मैं आपके जल्द या बहुत जल्द जवाब की मुंतज़िर रहूँगी, यानी आ, मुझे इस बात का इंतज़ार रहेगा कि आप बहुत जल्द आ, मुझे इस बात का जवाब देंगे मेरी इस दरख्वास्त का। योर्स ट्रूली, यानी आपकी मुखलिस, और आखिर में उन्होंने अपना नाम लिखा है आसमा करीम। और यकीनन यहाँ पर फिर अपना साइन या सिग्नेचर वगैरह भी करना होता है। तो एक मरतबा फिर नज़र डालते हैं, ये जो हिस्सा है ये है राइटर्स एड्रेस, इसके बाद इस आता है रिसीवर्स एड्रेस और फिर डेट, और ये जो बाकी का ख़त का जितना भी हिस्सा है ये है इसकी बॉडी। और फिर आखिर में जो इस तरह से कोई कलमात, दुआई कलमात वगैरह लिखे जाते हैं उन्हें सैल्यूटेशन कहते हैं। और फिर आखिर में, सबसे आखिर में सिग्नेचर कर दिया जाता है या अपने दस्तख़त किए जाते हैं। तो इस तरह से ये एक मुकम्मल फॉर्मेट बन गया है या तरकीब एक दरख्वास्त को लिखने की कि दरख्वास्त किस तरह से लिखी जाती है। तो सबसे ऊपर क्या होता है, लिखने वाले का, यानी जो भेज रहा होता है दरख्वास्त उसका एड्रेस। उसके बाद क्या होता है, उस शख्स या कंपनी का एड्रेस जिसको कि वो दरख्वास्त भेजी जा रही होती है, रिसीवर्स एड्रेस इसे कहेंगे, जो उसको मौसूल करेगा जिसको ये मिलेगा। और फिर डेट, फिर बॉडी जिसमें कि शुरू में इसका सब्जेक्ट और फिर इसके बाद जो भी बात कहनी होती है, जो शिकायत होती है उसे अर्ज़ करते हैं, ये बॉडी वाले हिस्से में ख़त के आती है। आखिर में इस तरह से योर्स ट्रूली या योर्स सिंसियरली सैल्यूटेशन का इस्तेमाल होता है, कलमात जो होते हैं दुआई कलमात या अलविदाई कलमात और आखिर में साइन या सिग्नेचर। तो इस तरह से ये मजमून यहाँ मुकम्मल हो गया है। आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए। इससे मुतल्लिक सवाल जवाब को अगली वीडियो में मुकम्मल किया जाएगा।